एक मां ने अपने ही चार बच्चों को मारा और फिर खुदकुशी कर ली। अनाज के ड्रम में बंद कर जान ले ली। महिला भी प्रेग्नेंट बताई जा रही है। राजस्थान के बाड़मेर में मां ने अपने ही चार बच्चों को अनाज के ड्रम में बंद कर हत्या कर दी। हत्या के बाद महिला ने भी फांसी लगाकर सुसाइड कर लिया और महिला भी प्रेग्नेंट बताई जा रही है। पुलिस ने बताया कि घटना शनिवार दोपहर की है। बानियावास गांव की रहने वाली उर्मिला 27 वर्षीय ने शनिवार को अपने ही चार बच्चों को भावना आठ वर्षीय, विक्रम पाँच वर्षीय और विमला तीन वर्षीय और मनीषा दो वर्षीय को अनाज के ड्रम में डालकर ऊपर से ढक्कन बंद कर दिया। घटना के दौरान महिला का पति जेठाराम मजदूरी के लिए जोधपुर जिले के बालेसर में गया हुआ था। महिला के रिश्तेदार मांगीलाल ने बताया कि हम लोग अलग अलग रहते हैं और घर भी दूर दूर बने हुए हैं। शनिवार सुबह उर्मिला का पति जेठाराम मजदूरी के लिए गया हुआ था। शाम के समय हम लोग खेत में काम कर रहे थे। जब बच्चे और उर्मिला नहीं दिखाई दी तो घर की महिलाओं ने आवाज दी। काफी देर तक आवाज लगाने के बाद भी कोई बाहर नहीं आया तो महिलाओं ने अंदर जाकर देखा उर्मिला फंदे पर लटकी हुई थी। जब बच्चों को ढूंढा तो ड्रम के अंदर बंद थे और दम घुटने से उनकी भी मौत हो चुकी थी। पति पत्नी के बीच क्या हुआ ये हमें पता नहीं है। जेठाराम के जीजा प्रदीप के मुताबिक उर्मिला ने शनिवार सुबह पति को खाना खिलाया, टिफिन पैक करके दिया। शाम को पाँच बजे कॉल करके बोला था कि पिता की तबीयत ठीक नहीं है, घर पर आ जाओ। गांव पहुंचने पर जेठाराम को पूरे घटनाक्रम की जानकारी मिली। महिला के चाचा डूंगरराम ने पुलिस को रिपोर्ट देकर बताया कि मेरी भतीजी को पिछले पाँच सालों से पति और ससुराल वाले परेशान कर रहे थे। भतीजी ने इस बारे में कई बार बताया और सामाजिक स्तर पर पंचायत भी की। दामाद ने भतीजी उर्मिला और बच्चों का मर्डर किया है। इस बारे में मामला दर्ज किया गया है। हमारी तो एक ही मांग है कि उचित कार्रवाई की जाए ताकि भतीजी को न्याय मिल सके। मंडली थाना अधिकारी कमलेश गहलोत के मुताबिक पति पत्नी के बीच कुछ समय से अनबन चल रही थी। महिला की शादी 2014 में हुई थी। जब हम मौके पर पहुंचे तो महिला के गले में फांसी का फंदा लगा हुआ था और झोपड़े के नीचे आंगन में पड़ी थी, जबकि बच्चे अनाज के ड्रम में थे। पांचों की मौत हो चुकी थी। मायके वालों ने पति के खिलाफ मर्डर और दहेज प्रताड़ना की रिपोर्ट दर्ज कराई है। अब पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच में जुटी है।
पिछले पाँच साल से ये परेशान थी, इनको दहेज के लिए परेशान किया जाता था, आए दिन मारपीट की जाती थी और कई बार इसने फोन करके बताया, बालेसर ला के छोड़ दी गई और चार बच्चों और एक बच्चा घर में था। और ये दुखद की बात है कि हमें मतलब उन बच्ची को और बच्चों को मार डाला है बस।
उसके पीहर पक्ष जोधपुर के निवासी हैं, वो आए हैं, उन्होंने रिपोर्ट पेश की है। पति के खिलाफ नामजद हत्या के मुकदमे की रिपोर्ट दी है। प्रकरण दर्ज कर लिया गया है और अग्रिम अनुसंधान और कार्रवाई जारी है।
पुलिस।